आज खुलासा है राजस हवा चुनाब में नोटा के विरोद पर सुप्रीम कोट ने गुजरात में राजस हवा की टीन सीटों के चुनाब में वैलेट पेपर पर नोटा का विकल्प दिये जाने के चुनाव आयोग के फैसले पर रोक नहीं लगाई है उसने कांगरेश की दलीलों को न सिर्फ खारिश किया बलकि यह भी कहा कि अपनी सुवधा के हिसाफ से वह इन चीजों का विरोद नहीं कर सकती है इस फैसले के बाद तै हो गया है कि गुजरात का चुनाब नोटा के साथ होगा तभी सवाल है कि कांगरेश के विरोद की असली वजह क्या थी और इसका क्या असर होगा चुनाब आयोक के वकील असोग देशाई ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि सर्वोच अदालत के आदेश के बाद 2014 में नोटा अधिसूचित होने के बाद राज्य सवागी 95 सीटों के लिए चुनाब होए और सब में नोटा का इस्तमाल किया गया लेकिन तब कांग्रेस ने कोई विरोद नहीं किया अदालत ने उनकी इस दलील को स्विगार किया और कांग्रेस के दोनों हाई प्रोफाइल वकीलों कपिल सीवल और अविशेक मनू सिंग भी को कहा कि जब तक उन्हें यह अनकूर लगा उन्होंने इसका विरोद नहीं किया यह कहते हुए अदालत ने कुछ नोटेस जारी किये और कहा कि वह सिर्फ इस बात पर विचार करेगी कि यह समवैदानिक है या नहीं यह सिर्फ एक राज्य के चुनाब के लिए नहीं हो सकता सुप्रीम कोर्ट की दो जज़ों की बेंच इस वर विचार करेगी कि नोटा यानि इन में से कोई नहीं का विकल्प राज्यसवा चुनाब में दिया जाना चाहिए या नहीं ध्यान रहे नोटा का विकल्प सभी चुनाबों में दिया जाने लगा है कांग्रेस ने गुजरात में राज्यसवा चुनाब में नोटा का विकल्प देने पर इस आधार पर सवाल उठाया है कि इसके लिए जन प्रतिनिदित्य कानून में बदलाव नहीं किया गया है और यह सिर्फ चुनाव आयोग का एक सरकुलर है लेकिन यह ध्यान रखने की बात है कि पिछले डेर्ड दसक में चुनाव में जो भी सुधार हुए हैं वे आयोग के कारेकारी आदेसों से ही हुए हैं नामंकर्न पत्र दाखिल करने के लिए खलब नामा देने और उसमें अपनी संपत्ती, देंदारी और सेक्षिक वा आपराथिक रिकॉर्ड की जानकारी देने का काम भी आयोग के कारेकारी आदेस से ही शुरू हुआ था और उस समय केंदर की अटल बिहरी वाजपई सरकार ने इस आधार पर ही इसे अदालत में चुनौती दी थी कि यह जन प्रतिनिधित कानून का उलंगहन है लेकिन सर्वोच अदालत ने उस समय भी उनकी दलीलें खारिज कर दी थी तो कांग्रेस के यह तर्क लचर हैं कि सिर्फ कारेकारी आदेस से ऐसी चीज़ें नहीं लागू हो सकती हैं चुनाव आयोक के अधिकार को चुनौती देने का कांग्रेस का फैसला भले गलत है लेकिन यह वात सही है कि राज्यसवा चुनाव में लोटा गेर जरूरी है इसका कारण यह है कि यह चुनाव लोगसवा और विधानसवा चुनावों से अलग है उन चुनावों में आम मद्दाता बोर देता है जिसे कई वार उम्मीदवार के बारे में जानकारी नहीं होती उन चुनावों में बड़ी संख्या में उम्मीदवार लडते हैं जिन में कई आप राधिक छवी के होते हैं दूसरे मद्दाता किसी पार्टी के साथ बंदे नहीं होते हैं और मत्दाता किसी न किसी पार्टी के चुने हुए प्रतिनिधी होते हैं और इस नाते वे पार्टी भिप से बंधे होते हैं। उनको नोटा का बिकल्प देना सीधे सीधे उनके पार्टी नेतर को की और से चुने गए उम्मीदवार की मुखालफत के लिए उक्साना होगा। उन्हें एक बिकल्प दिया जाएगा कि वे पार्टी के आदेशों को ना मानें और कारवाई से भी बच जाएं। निश्चित रूप से इसी तर्प के आधार पर राष्टपती या उपराष्टपती चुनाब में नोटा का इस्तेमाल नहीं किया गया है। जबकी वहां विप भी जारी नहीं होता है। उसमें निर्वाचन मंडल के सदस्य अंतर आत्मा की आवाज पर बोट डाल सकते हैं। तब ही सम्वेधानिक रूप से सही होते हुए भी राज्यसवा चुनाब में नोटा का विकल्प देना राजनीतिक रूप से सही नहीं लगता है। कांग्रेस की यह चिंता सही है कि इससे भष्टाचार बढ़ेगा। बैसे भी इसले कई राज्यसवा चुनाबों में पैसे के लेंदेन की खबरें आती रही हैं। पैसे लेकर बिधायक पार्टी विप का उलंगन कर देते हैं। लेकिन नोटा का विकल्प देने से उनको विप का उलंगन करने की जरूरत नहीं है। वे अगर नूता का विकल्प चुनते हैं तो उन पर विप लागू नहीं होगा इसे माना जाएगा कि वे चुनाब में गैर हाजर रहे